Hello everyone and welcome to Comfortable Studies. मैं हूं पारुल मैम और आज हम क्लास सिक्स की साइंस का lesson number one food where does it come from इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे। तो इस चैप्टर के हमने दो पार्ट्स में पूरे चैप्टर को समझा था। अगर आपने वो पार्ट्स नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है। और इसके अलावा अगर आप बुक से चैप्टर रीड करेंगे और तब समझेंगे तो शायद आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और तब आप क्वेश्चन के आंसर्स भी अच्छे से कर पाएंगे और आपको लॉन्ग टर्म तक चीज़ें याद रहेंगी। तो स्टार्ट करते हैं question number one, what is food? खाना, भोजन क्या है? आंसर है इसका the eatable substances eaten by humans and other animals to get energy for, for various activities for growth and development is called food. यानी कि खा सकने वाली चीज़ें जिनको हम खा सकते हैं, एनिमल्स और ह्यूमंस खा सकते हैं, किस लिए? टू गेट एनर्जी। एनर्जी किस लिए? कि हम एक्टिविटीज़ जो करते हैं हमारे ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए हमें फूड काम में आता है। ओके, आप इसको अभी साथ साथ ही याद कर लें तो आपको बहुत अच्छा रहेगा। ये देखो कितना टेस्टी फूड है यहाँ पे। Next question is what are ingredients? Ingredients क्या होते हैं, सामग्री क्या होती हैं? तो इसका आंसर है food आइटम्स और substances that are combined to make a particular dish are called its ingredients. तो मैंने चैप्टर जब समझाया था तो बताया था कि अगर सपोज हम रोटी भी बनाते हैं तो हम किस किस चीज़ से बनाते हैं। आटा लेते हैं और पानी लेते हैं और कुछ लोग थोड़ा सा सॉल्ट भी डालते हैं, देन हम उसको गूँथ लेते हैं। तो वो आटा बनाने यानी कि आटे से फिर रोटियां बनती हैं। तो उसके इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हो गए? आटा, पानी मतलब वाटर एंड सॉल्ट। ठीक है, तो किसी भी फूड आइटम को बनाने के लिए हमें जिन जिन सब्सटेंसेस की रिक्वायरमेंट होती है वो क्या कहलाते हैं? इंग्रेडिएंट्स कहलाते हैं। ओके, फूड आइटम्स और substances that are combined to make a particular dish are called its ingredients. Okay, ये इसमें इंग्रेडिएंट्स दे रखे हैं, देखो वेजिटेबल्स दिए हैं, मसाले, स्पाइसेस मसाले दिए हैं और पल्सेस दालें और, और ग्रीन वेजिटेबल्स और भी कुछ ऐसी चीज़ें दी हैं जो कि हमें इंग्रेडिएंट्स को शो करती हैं। Next question is what are the sources of ingredients? इसके सोर्सेज कहाँ हैं, कहाँ से मिलते हैं हमें ये ingredients? Answer is plants and animals. या तो प्लांट से मिलते हैं जैसे vegetables, fruits and pulses, spices, ये सब हमें प्लांट से मिलते हैं। और इसके अलावा एग, मिल्क, बटर, चीज़, ये सब हमें किससे मिलते हैं? ये एनिमल से मिलते हैं। देखो यहाँ डायग्राम में दिया हुआ है। ओके, Now we come to the next question, different edible parts of plant. किसी भी प्लांट का कौन से पार्ट को हम एडिबल, अ, समझते हैं या एडिबल समझ के खाते हैं? तो आप यहाँ पे देखो, इन्होंने पूरा यहाँ पे डायग्राम में डिफ्रेंशिएट किया है कि, अ, इसमें फ्लावर्स, रूट्स, लीव्स और जितने भी बर्ड्स, मतलब हर पार्ट को इन्होंने दिखाया है कि यूज़ किया जाता है। उनके नाम भी दे रखे हैं, जैसे ये लीफ है इधर, सॉरी, जैसे यहाँ पे ये लीफ है, ये, ये फ्लावर है, ये भी इधर फ्लावर दिया है और इधर फ्रूट्स बीन्स दिए हैं, ये, ये भी उसका पूरा का पूरा, अ, फ्ला, फ्ला, लीव्स का गुच्छा है। तो इस तरीके से तुम्हें ये दिया है कि फ्रूट, वेजिटेबल्स, ये सब अलग-अलग पार्ट्स हैं। तो प्लांट का हर एक part as a, ingredient use किया जाता है। Next question, very important question is what are herbivores. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीन क्वेश्चन अभी आगे आएंगे, आप इनको अभी से याद कर लो। हर क्लास के एग्जाम में कोई भी एग्जाम होगा तो ये क्वेश्चन तो आने ही हैं। What are herbivores? So animals which feed on plants and plant products are called herbivores. वो ऐसे एनिमल्स जो कि या तो प्लांट्स ही खाते हैं डायरेक्टली या फिर प्लांट से मिलने वाले प्रोडक्ट्स को खाते हैं, वो हर्बीवोर्स कहलाते हैं। Example cows, buffaloes, goats, sheep, deer, rabbit, parrot etcetera. Okay, animals which feed on plant and plant products are called herbivores. आप मेरे साथ साथ भी पढ़ोगे अभी तो अभी याद हो जाएगा आपको। Examples cows, buffaloes, goats, sheep, deer, rabbit, parrot etcetera. Okay, और भी बहुत हैं। Next question, what are carnivores? तो animals which feed on other animals are called carnivores. वो जो दूसरे जानवरों को खाते हैं, उनके फ्लैश को, उनके मीट को खाते हैं, वो कार्निवोर्स कहलाते हैं। At the top end of the food chain are carnivores. आप अभी, अ, शायद आपने फूड चेन के बारे में पढ़ा होगा या नहीं, तो इसमें क्या होता है कि फूड चेन क्या चीज़ होती है कि छोटा जो इंसेक्ट होता है उसको थोड़ा बड़ा इंसेक्ट खाता है, उसके बाद और कोई खा लेता है उसको, फिर और कोई खा लेता है, तो इस तरीके से चेन बनती चल जाती है फूड की, ठीक है। तो इसको फूड चेन कहते हैं। तो कार्निवोर्स जो होते हैं ये उसमें सबसे टॉप पे होते हैं। तो एग्जाम्पल टाइगर्स एंड लायंस, और इधर और भी हैं वोल्फ, जैकल, वल्चर, ईगल, ये सब कौन से एनिमल्स हैं? Carnivores. Next, what are omnivores? Omni माने सब कुछ, एवरीथिंग, ओमनी माने सब जगह, तो इसका क्या बनेगा?
Omnivores are animals that eat both plants and the flesh of other animals. मतलब दोनों चीज़ खाते हैं, प्लांट्स भी और फ्लैश भी, उन्हें क्या कहते हैं? ऑमनीवोर्स। इसके एग्जाम्पल है बेयर्स, क्रोज। और इसके अलावा यहाँ पे ये एक लिस्ट दे रखी है तो मैं देखो इसमें भी बहुत सारे एनिमल्स दिए हुए हैं, dog, cat, crow, pig, hen, cockroaches, ant, squirrel, peacock and rats. ये सब कौन से हैं? ऑमनीवोर। अब इसमें यहाँ पे क्वेश्चन राइज होता है कि किस तरीके से ये वाले क्वेश्चंस रेज किए जा सकते हैं। तो ये ऑमनीवोर, हर्बीवोर और कार्निवोर वाला क्वेश्चन बहुत तरीके से रे, रेज किया जा सकता है। एक तो इनकी डेफिनेशन आ सकती है directly, what are herbivores, what are carnivores, और दूसरा इनके इनके एग्जाम्पल्स आ सकते हैं काफ़ी सारे, उसमें आपको सिलेक्ट करना होगा। बहुत सारे एनिमल्स के लिस्ट दे दी, आपको बोला जाएगा list them under the category of carnivores और हर्बीवोर्स, मतलब आपको छांटने होंगे कौन से एनिमल्स कार्निवोर्स हैं, कौन से हर्बीवोर्स हैं, कौन से ऑमनीवोर्स हैं, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए हमें इनके एग्जाम्पल्स भी अच्छे से याद करने हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको काफ़ी एग्जाम्पल्स दिए हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हमारे बुक का ही क्वेश्चन है जो मैंने इसमें ले लिया है ताकि आपको अभी से पूरा चैप्टर खत्म हो जाए। Fill in the blanks in the with the help of given words. ये वर्ड्स दिए हैं यहाँ पे कुछ, इनको हमें फिल करना है। सो क्वेश्चन नंबर वन हम रीड करेंगे, आंसर आप खुद सोचेंगे अपने आप क्या है। Tiger is a dash because it eats only meat. तो जब हमने पढ़ा था अभी, तो जो मीट ही खाते हैं उनको क्या कहते हैं? कार्निवोर, यानी कि नंबर वन। नंबर वन कहाँ पे आ जाएगा? कार्निवोर इज अ कार्निवोर। देखो यहाँ पूरा तो नहीं भर पाएंगे इससे, तो इतना ही आप समझ लो कार्निवोर। मैंने यहाँ नंबर वन भी दे दिया है। नेक्स्ट इज डियर, यानी deer eats only plant products and so is called, जो केवल प्लांट प्रोडक्ट्स खाते हैं उनको क्या कहते हैं? देखो यहाँ पे हर्बीवोर, वेरी गुड। सेकेंड यहाँ पे क्या आ जाएगा? सेकेंड वाला हर्बीवोर, हर्बीवोर। ओके, नेक्स्ट है parrot eats only dash products. Parrot कौन से product? Parrot is a herbivore. तो पैरेट कौन से प्रोडक्ट्स खाएगा? प्लांट प्रोडक्ट्स। तो नंबर थ्री किसको दिया जाता है? प्लांट को। तो यहाँ आ जाएगा प्लांट। ओके, आई होप आपको समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट है the dash that we drink which comes from cows, buffaloes and goats is an animal product. हम क्या चीज़ पीते हैं? The dash that we drink, तो दैट इज मिल्क। हम मिल्क पीते हैं ना, तो मिल्क मैं यहाँ लिख देती हूँ। The milk that we drink which comes from cows, buffaloes and goat is an animal product, है ना, एनिमल प्रोडक्ट है ना ये, तो ये है। Next is we get sugar from, चीनी हमें कहाँ से मिलती है? ये तो आपको पता है, फ्रॉम शुगर केन। ये तो आप आंसर दे सकते हैं। Okay, sugar cane, we get sugar from sugar cane. Next, नेक्स्ट है ये मैच द फॉलोइंग, ये आपको बहुत ईजी लगेगी। फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ते जाइए अपने आप और अपने आप आंसर बताते जाइए, तब देखो कैसे आपको अच्छा लगेगा। मिल्क, कर्ड, पनीर, घी, ये सब क्या हैं? दीज आर एनिमल प्रोडक्ट्स, ठीक है ना। नेक्स्ट स्पिनच, कॉलीफ्लावर, कैरेट, ये सब क्या हैं? These are vegetables. Next lions, tigers, ये कौन से हैं? ईट अदर एनिमल्स या eat plants and plant products? Simple है, eat other animals. Next herbivores, herbivores eat plants and plant products. तो ये आपको समझ आ गया होगा शायद, बहुत इजी लगा होगा। तो ये हमारा चैनल कंफर्टेबल Studies है, मैं इसमें कोशिश करती हूँ आप, आपके हिसाब से पढ़ाऊँ ताकि आपको अच्छा लगे, आपके काम आए। तो अगर आपको अच्छा लगे तो please subscribe my channel, also like and share in your study groups. So happy learning, bye bye.